एक व्यूअर का क्वेश्चन है, is addicted to, was addicted to और हैज गॉट addicted to क्या है? तो आइए Friends उनकी कंफ्यूजन को खत्म करते हैं। कई बार हमें अपने लाइफ में इस तरह के सेंटेंसेस बोलना पड़ता है जहां हम कहते हैं किसी इंसान को किसी चीज का लत है, यानी किसी को शराब की लत है, उसे सिगरेट की लत है, उसे झूठ बोलने की लत है, उन लोगों को चोरी करने की लत है। तो फ्रेंड जब कभी भी आपको अपने लाइफ में बोलना हो किसी इंसान को किसी काम को करने का लत है, तो वहां पर आप टू बी फॉर्म के साथ लिखते हैं addicted to. कैसे, आइए इस बात को examples में बेहतर तरीके से समझ। उसे शराब पीने की लत है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे he is addicted to drinking wine, यानी उसे शराब पीने की लत है। ये सेंटेंस प्रेजेंट का है। अगर आपका सेंटेंस पास्ट में हो, जैसे उसे शराब पीने की लत थी, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे he was addicted to drinking wine, यानी उसे शराब पीने की लत थी। और अगर आपको कहना हो उसे शराब पीने की लत हो गई है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे he has got addicted to drinking wine, यानी उसे शराब पीने की लत हो गई है। तो Friends उम्मीद करता हूं कि आपने यहाँ पर समझा। अगर आपको कहना हो लत है तो आप इजारम के साथ बोलेंगे addicted to. अगर आपको कहना हो लत थी तो आप वॉजवर के साथ बोलेंगे addicted to. और अगर आपको कहना हो कि लत हो गई है तो आप हैज गॉट टू के साथ बोलेंगे addicted to, जैसा कि मैंने यहाँ पर करके दिखाया। आइए कुछ और examples देखते हैं। उसे झूठ बोलने की लत है, He is addicted to telling a lie. उसे झूठ बोलने की लत थी, She was addicted to telling a lie. उसे झूठ बोलने की लत हो गई है, She has got addicted to telling a lie, यानी उसे झूठ बोलने की लत हो गई है। उन लोगों को चोरी करने की लत है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे they are addicted to stealing. अगर आपको कहना हो उन लोगों को चोरी करने की लत थी, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे they were addicted to stealing, यानी उन्हें चोरी करने की लत थी। और अगर आपको कहना हो उन्हें चोरी करने की लत हो गई है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे they have got addicted to stealing, यानी उन्हें चोरी करने की लत हो गई है। तो Friends उम्मीद करता हूं कि इस तरह के सेंटेंसेस जहां आप कहते हैं किसी चीज को करने का लत हो जाना को बोलने के लिए आप इस स्ट्रक्चर्स का इस्तेमाल करके अपने सेंटेंसेस को बोलेंगे। यहाँ मैं आपको एक और बात बता दूं कि इस टॉपिक का इस्तेमाल हम नेगेटिव सेंस में करते हैं, यानी अच्छे सेंस में नहीं करते हैं। अगर इस तरह के सेंटेंसेस को आप अच्छे सेंस में बोलना चाहते हैं तो आप कहेंगे have a habit of, यानी आदत है। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो मुझे चाय पीने की आदत है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I have a habit of taking tea.
यानी मुझे चाय पीने की आदत है। मुझे यह काम करने की आदत है। I have a habit of doing this work, यानी मुझे यह काम करने की आदत है। तो Friends उम्मीद करता हूं कि आपने इस बात को समझा कि इस तरह के सेंटेंसेस को जब आप अच्छे सेंस में बोलें तो आप कहेंगे have a habit of. तो Friends उम्मीद करता हूं कि यह टॉपिक आपको शानदार तरीके से समझ में आया। यहाँ मैं आपको बता दूं कि ऐसे बहुत सारे टॉपिक जानने के लिए आप मेरे एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे लेसन के साथ, तब तक के लिए बाय।